आपका स्वागत है StudyClick पर और शुरू करते हैं आज का लेक्चर। Heart Failure यह क्या होता है? Heart Failure का मतलब क्या है कि वह स्टेट जब हार्ट बॉडी की आवश्यकता के अनुसार इनफ पंप न कर सके ब्लड का, तो यह कंडीशन Heart Failure कहलाता है। इस कंडीशन को समटाइम कंजेस्टिव Heart Failure कहते हैं, क्योंकि लंग्स का कंजेशन एक मेन सिम्टम है Heart Failure का। और Heart Failure और Cardiac Arrest दोनों सेम नहीं है। Heart Failure वो कंडीशन है कि इनफ ब्लड पंप नहीं कर पा रहा है हार्ट, जिससे कि बॉडी का नीड कंप्लीट हो सके। लेकिन Cardiac Arrest में क्या होता है कि हार्ट कंप्लीटली स्टॉप कर देता है बीटिंग। और Heart Attack ये भी इन दोनों शब्दों से, इन दोनों टर्म से डिफरेंट है। Heart Attack में क्या होता है? Heart Attack तब होता है जब हार्ट मसल सडनली डैमेज हो जाए इनएडिक्वेट ब्लड सप्लाई की वजह से। मान लीजिए कोरोनरी वेसल्स हैं, वो किसी तरह से हार्ट मसल्स को सफिशिएंट ब्लड न सप्लाई करें और अचानक हार्ट मसल्स डैमेज हो जाएं, तो यह कंडीशन Heart Attack कहलाता है। और Heart-Block, ये भी टर्म हमने जो ऊपर थ्री टर्म डिस्कस किया, heart failure, cardiac arrest and heart attack, इन तीनों से Heart-Block डिफरेंट है। ये क्या है कि जब एवी नोड डैमेज हो जाता है तो जो हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है, मतलब हार्ट के चैम्बर्स हैं, वेंट्रिकल, वो कॉन्ट्रैक्ट करता है। ये सब कैसे होता है? ये सब एवी नोड की वजह से होता है। तो जब एवी नोड डैमेज हो जाएगा तो क्या होगा कि वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन नहीं होगा और यह इवेंट Heart-Block कहलाता है। मतलब एवी नोड से जो सिग्नल चलता है वेंट्रिकल को पहुंचता है सिग्नल, तभी वेंट्रिकल्स जो हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। लेकिन एवी नोड जब डैमेज हो जाएगा तो सिग्नल नहीं पहुंचेगा और वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेंगे और इस कंडीशन को Heart-Block कहते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें StudyClick को। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।